नमस्कार, Prabhasakshi देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं अंकित सिंह। कार्यक्रम है Chai Par Sameeksha और हमेशा की तरह इस कार्यक्रम में मौजूद हैं Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे जी। सर, आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद अंकित जी।
और हम लोग Chai Par Sameeksha कार्यक्रम कर रहे हैं, लेकिन जो कोलकाता से मामला उठा था वो हमने असम में भी देखा, महाराष्ट्र में चूँकि इस साल चुनाव है तो बदलापुर में जो कुछ भी हुआ उसको लेकर विपक्ष और सत्ता पक्ष के बीच में वार पलटवार चल रहा है। खैर, ये मामला तो एक राजनीतिक रंग लेता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन जिन राज्यों में चुनाव है उनको लेकर हम ज़्यादा चर्चा करेंगे। जहां तारीखों का ऐलान हो चुका है, jammu-Kashmir और हरियाणा। शुरुआत हम jammu-Kashmir से करते हैं। पिछले सप्ताह भी हम लोगों ने चर्चा की थी। इस सप्ताह jammu-Kashmir में एक नया डेवलपमेंट हुआ है, वो ये है कि National Conference और कांग्रेस दोनों एक साथ गठबंधन में आ चुके हैं। सीट का बंटवारा नहीं हुआ है कि कौन कितनी सीटों पर लड़ेगा, लेकिन राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे दो दिवसीय श्रीनगर के दौरे पर गए थे और बड़ा दिल दिखाते हुए खुद वो लोग farooq abdullah के घर गए और गठबंधन पे फिर बातचीत हुई।
जी। जी। जी।
हालांकि उससे पहले राहुल गांधी की कुछ तस्वीरें भी आई थीं जब वो लाल चौक पे रेस्टोरेंट में खाना खा रहे हैं, आइसक्रीम खा रहे हैं।
जी।
भाजपा ने कहा कि आज से चार पाँच साल पहले आप ये नहीं कर सकते थे।
जी।
लेकिन जिस तरीके से गठबंधन हुआ है National Conference और कांग्रेस का, उसको लेकर अब राजनीतिक वार पलटवार का दौर शुरू हो गया है। अमित शाह ने सबसे पहले सवाल खड़े किए, फिर स्मृति ईरानी का प्रेस कॉन्फ्रेंस हुआ। अब भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने एक एक करके कांग्रेस से और खास करके राहुल गांधी से सवाल पूछना शुरू कर दिया है। सवाल वही, क्या पैंतीस ए और तीन सौ सत्तर को आप फिर से वापस लाना चाहते हैं? क्या हरि पर्वत का नाम बदलना चाहते हैं? क्या आप रिजर्वेशन के खिलाफ है जो बकरवाल और बाकी जो हिंदू समुदाय के हैं वहां उनको दिया गया है?
जी।
इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, पहले तो हमको ये समझना होगा कि जो Abdullah Family और जो गांधी फैमिली है, इनके बीच में गठबंधन अभी हुआ है ऐसा नहीं है, गठबंधन शुरुआत से ही है। आप थोड़ा सा पीछे जाकर देखेंगे तो आपको इतिहास में उल्लेख मिलेगा कि किस तरीके से पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने शेख अब्दुल्ला की मदद की थी। आप देखेंगे कि किस तरीके से राजीव गांधी जी ने farooq abdullah की मदद की थी और फोटो भी उमर अब्दुल्ला omar abdullah ने ट्वीट किया, खुद ही ट्वीट किया वो फोटो।
और एक फोटो भी वायरल हो रहा है, आ गया है। <laughs>
जब ये आपने कहा कि उनके घर गए थे तो उसके बाद ही वो ट्वीट भी किया फोटो कि देखिए हमारा रिश्ता कितना पुराना है।
हम्म हम्म
तो रिश्ता बहुत पुराना है। ये ठीक है कि ऑफिशियली कोई गठबंधन नहीं था, लेकिन वो अंदर खाने गठबंधन थे और ये परिवार भी सारे एक ही हैं। ये वो कह रहे हैं ना कि मेरा jammu-Kashmir से खून का रिश्ता, तो खून का रिश्ता वो jammu-Kashmir से नहीं, वो Abdullah Family से है इनका। और <laughs> ये इनको जवाब देना चाहिए जो कांग्रेस के साथ अब, क्योंकि National Conference का सभी नब्बे सीटों पर सीट सीटों का जो समझौता है ना, मैं इसको कहूँगा कि ये अब जो हुआ है सीटों का समझौता है।
हम्म।
वैसे गठबंधन इनका हमेशा से रहा है।
हम्म।
अब जो सीटों का समझौता हो गया है, क्योंकि National Conference अपना घोषणा पत्र जारी कर चुकी है, तो उस पर तो उनको सवाल जो बीजेपी उठा रही है, जो देश में लोग उठा रहे हैं, उस पर तो कांग्रेस को सवालों का जवाब देना ही चाहिए।
हम्म। हम्म।
साथ ही मेरा सवाल एक और भी बनता है, आपको ध्यान होगा कि आ, मेरे ख्याल से शायद 2014 का लोकसभा चुनाव की ही दौरान की बात है शायद, या 2015 में जब इससे पहले जब jammu-Kashmir विधानसभा के चुनाव हुए थे, omar abdullah का एक बयान है जिसमें उन्होंने jammu-Kashmir के लिए अलग प्रधानमंत्री की वकालत की थी।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
तो अब जो व्यक्ति कह रहा है कि jammu-Kashmir के लिए अलग प्रधानमंत्री होना चाहिए, तो ये कांग्रेस को बताना चाहिए कि क्या वो अब जब वो कह रहे हैं कि जो उसकी पहले की जो संवैधानिक स्थिति थी jammu-Kashmir की वो बहाल हो जाए, जो कि साल 2000 में इन्होंने असेंबली से पास कराया था, जिसे तत्कालीन अटल जी की जो कैबिनेट थी उसने खारिज कर दिया था। तो अब आप देखिए कि ये मांग कर रहे हैं कि वापस दो झंडे हो जाने चाहिए, वापस दो प्रधान हो जाने चाहिए, दो इस तरीके की बात का अगर आप कांग्रेस समर्थन कर रही है तो फिर कांग्रेस की नीतियों पर सवाल उठता है।
हम्म।
अब आप देखिए कि जैसा आपने कहा कि हरि पर्वत का नाम बदलने की बात कर रहे हैं, आप ये कहते हैं कि बीजेपी पर आप आरोप लगाते हैं कि वो हिंदू मुस्लिम की राजनीति करती है। अब आप कह रहे हैं कि आपका जो मैनिफेस्टो है वो आपकी सच्चाई बयां कर रहा है। आपने अपनी मैनिफेस्टो में वादा किया है कि शंकराचार्य पर्वत का जो हम नाम बदल देंगे, आप कह रहे हैं कि हम हरि पर्वत का नाम बदल देंगे। आप देखिए कि शंकराचार्य पर्वत है को वो कोई सामान्य कोई पर्वत नहीं है, वो वैश्विक धरोहर है। वो हिंदुओं की आस्था तो है ही, उसके साथ में आम कश्मीरी की भी उसके पर्वत के साथ, उस मंदिर के साथ आस्था जुड़ी हुई है।
हम्म।
देश भर से लाखों श्रद्धालु वहाँ पर जाते हैं, वहाँ पर जो जो पूजन होता है, जो और, और जो पर्यटक हैं वो भी जाते हैं, और जो दूसरे धर्मों के लोग हैं, मैंने खुद देखा है कि वो भी वहाँ पर उस पर्वत को देखने के लिए बड़ी बड़ी सीढ़ियाँ हैं उसको चढ़कर वहाँ पहुँचते हैं।
हम्म।
तो उसके साथ एक आस्था और आम कश्मीरी की भी आस्था उसके साथ जुड़ी हुई है। तो आप कहते हैं हम उसका नाम बदल देंगे, अब भैया वो आप कैसे नाम बदल देंगे? दूसरा क्या है कि आपने देखा कि किस तरीके से वहाँ पर मोदी सरकार के आने के बाद से मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया गया है।
हम्म।
वहाँ पर कश्मीरी पंडित अपना जो पर्व त्यौहार हैं वो अच्छे से मना पा रहे हैं, बड़ी संख्या में भीड़ जुटती है। तो शायद ये इन लोगों को भा नहीं रहा है Abdullah Family को और मुफ्ती फैमिली को। तो ये अब कह रहे हैं कि हम पर्वतों के नाम बदल देंगे, हरि पर्वत का नाम बदल देंगे। ये देखिए ऐतिहासिक चीज़ें हैं, इनके साथ आस्था जुड़ी हुई है। तो अब आप आस्था पर चोट कर रहे हैं, तो आस्था पर चोट आप इसलिए कर रहे हैं ताकि जो पहले का समय था जब कश्मीरी पंडितों को भगाया गया था, जब एक वर्ग के मन में दूसरे वर्ग के प्रति नफरत पैदा हुई थी, तो आप ये नफरत पैदा करके चुनाव जीतना चाह रहे हैं। तो आप एक तरफ आरोप लगाते हैं बीजेपी पर कि वो हिंदू मुस्लिम की राजनीति करती है, आप तो अपने मैनिफेस्टो में लिख कर दे रहे हैं ये बात, है ना।
हम्म हम्म।
तो ये दिखाता है कि किस तरीके से ये खतरनाक मंसूबों को लेकर आगे बढ़ रहे हैं।
हम्म
आप देख रहे हैं कि हमारे जो कि अभी अगर हम देख लें पिछले एक डेढ़ महीने में देख लें तो हमारे 20 से 25 जो जवान हैं वो शहीद हो चुके हैं वहाँ पर jammu-Kashmir में।
हम्म।
आप कहते हैं कि पाकिस्तान के साथ ट्रेड शुरू होना चाहिए, तो ये सब दिखाता है कि आप जितने देश विरोधी वादे हो सकते हैं ना वो सब लिख रहे हैं।
हम्म।
और आप देखिए कि ये हमारे संविधान में कह सकते हैं कि जो दिया गया एक तरह से लचीलापन है, जो अधिकारों की स्वतंत्रता यहाँ पर तमाम तरह की है, ये शायद उसका दुरुपयोग कर रहे हैं, उसका बेजा फायदा उठा रहे हैं कि देश विरोधी बातें अपने घोषणा पत्र में छापने की हिम्मत कर रहे हैं ये लोग।
हम्म।
और ये लोग जो अलगाववादी, जो आतंकवादी जिनका मनोबल टूट चुका था, उनमें फिर से ऊर्जा भरने की कोशिश कर रहे हैं ये लोग। जो वहाँ पर अगर आप देखें कि जो वहाँ पर कैदी इस समय बंद हैं, आप उनको राजनीतिक कैदियों का नाम देकर उनको रिहा कराने की बात कर रहे हैं कि हम आए तो उनको रिहा करा देंगे। जो अलगाववाद हमने देखा कि पिछले 70-75 सालों में वहाँ पर पनपा बढ़ा, जिसने jammu-Kashmir को विकास से कोसों दूर रखा, ये उसको फिर से आगे लाने की बात कर रहे हैं।
हम्म।
ये फिर से चाहते हैं कि अगर कोई भ्रष्टाचार हो तो वहाँ पर कोई केंद्रीय एजेंसी उसकी जांच नहीं कर सके, केंद्र सरकार उसका हिसाब नहीं मांग सके, और जो वहाँ की जो भूमि इन्होंने कब्जा रखी थी, सरकारी भूमि नेताओं ने कब्जा रखी थी, वो वापस इनके कब्जे में आ जाए। तो इसलिए ये इस तरीके के षड्यंत्र रच रहे हैं। और इन्होंने देखा, अभी आपने देखा कि लोकसभा चुनाव में देखा, उससे पहले डीडीसी चुनाव में देखा कि ये लोग अलग अलग लड़े, तो ठीक है कि बड़ी शक्ति के तौर पर यही लोग उभरे, लेकिन ये जो बीजेपी को और केंद्र सरकार को 370 हटाने से नहीं रोक पाए, 370 की वापसी जो किसी भी हालत में ये लोग करा नहीं पाए, और भी तमाम जो वहाँ पर कदम उठाए गए उसको उठाने से भी ये उपराज्यपाल प्रशासन को रोक नहीं पाए। तो इसलिए इस बार ये शुरू से ही साथ आकर मुकाबला करना चाह रहे हैं, क्योंकि जो मामला फंसा है वो सिर्फ Abdullah Family का नहीं फंसा है, वो गांधी फैमिली का भी फंसा हुआ है, तो इसलिए सारे इकट्ठे हो गए हैं।
लेकिन सर
लेकिन अब देश को सोचने की जरूरत है और आम कश्मीरियों को सोचने की जरूरत है। क्या कश्मीरी चाहेंगे कि फिर से वहाँ पर जो बंद के कैलेंडर जारी हों कि आज इतने समय बंद रहेगा, इतने ही देर बाजार खुलेंगे? क्या कश्मीरी चाहेंगे कि फिर से वहाँ पर सिनेमा हॉल बंद हो जाए? क्या कश्मीरी चाहेंगे कि उनके बच्चे स्कूल नहीं जा पाएँ क्योंकि स्कूल वहाँ पर फिर से इस तरीके का माहौल हो जाए। तो ये कश्मीरियों को देखना है कि उन्होंने ये जो पाँच साल में जो स्वतंत्रता देखी है, ये जो पाँच साल में उन्होंने अपने प्रदेश को अन्य प्रदेशों की तरफ फलता फूलता देखा है, क्या वो उस पुराने दौर में वापस जाना चाहेंगे?
हम्म।
तो jammu-Kashmir की जनता को फैसला करना है। और jammu-Kashmir की जनता ने लोकसभा चुनाव के दौरान भी दिखा दिया था कि वो देश के साथ खड़ी है, वो विकास के साथ खड़ी है, वो जो इस तरीके के खतरनाक मंसूबे रखते हैं, वो अब्दुल्ला को चुनाव हराया, मुफ्ती को चुनाव हराया।
हम्म। हम्म।
तो और अब आप देखिए, ये पूरा जो गुपकार गठबंधन बना था, ये गुपकार गठबंधन का जो एक तरह से कह सकते हैं कि सारे धागे खोल दिए जनता ने, है ना।
हम्म।
तो ये दिखाता है कि अब jammu-Kashmir की जनता को जो लोग समझ रहे हैं कि ये वही पुराने दौर की जनता, ऐसा नहीं है। आज का युवा जाग चुका है। कश्मीरियों के बच्चों के हाथों में आज पत्थर नहीं लैपटॉप हैं। आज वो आगे बढ़ रहे हैं, अपने बिजनेस संभाल रहे हैं, अपने जो वहाँ की संस्कृति थी, वहाँ की जो जो हैंडीक्राफ्ट था, जो वहाँ के हस्तशिल्प थे, उसको फिर से खड़ा कर रहे हैं।
हम्म।
और कश्मीरी जो की जो संस्कृति की जो समृद्ध विरासत है उसको आगे बढ़ा रहे हैं।
हम्म।
तो अब ये जो मंसूबे पाल रहे हैं इस तरीके के, मुझे लगता है कि सफल नहीं होंगे।
हम्म। लेकिन एक सवाल कांग्रेस आप पूछ रही है कि जब पीडीपी से आपने गठबंधन किया था तो क्या आपने उनका मैनिफेस्टो पढ़ा था? जब farooq abdullah और omar abdullah अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में शामिल थे तो क्या आ, उस समय इन लोगों का एजेंडा वो नहीं था?
जी।
ऐसा कांग्रेस कह रही है, इस पर भाजपा क्या जवाब देगी?
जी। देखिए, हमको एक चीज़ समझनी पड़ेगी कि ठीक है, कांग्रेस का वो काउंटर तो करेगी कि जो बीजेपी आरोप लगा रही है, लेकिन आप देखिए कि farooq abdullah आए अटल जी के साथ, बीजेपी गई महबूबा मुफ्ती के साथ।
हम्म हम्म। हम्म।
वो कब गए? वो चुनाव बाद की स्थितियां थीं।
हम्म।
तो चुनाव पूर्व की और चुनाव बाद की स्थिति में बड़ा अंतर होता है। चुनाव बाद की स्थिति में अटल जी के सामने ये था कि भाई मुझे इतने नंबर लोकसभा में दिखाने हैं तो मुझे गठबंधन बनाना पड़ेगा।
हम्म।
उस गठबंधन में सिर्फ एनसी रही हो ऐसा नहीं है ना। उस गठबंधन में जब 23-24 दल इकट्ठे होकर सरकार बनी थी तो सबने जो अपने जो एजेंडा है, common Minimum programme के तहत बना, सबने अपने एजेंडा, बीजेपी के अपने जो कोर एजेंडा थे बीजेपी ने भी साइड में रखे थे, सबने अपने एजेंडा को साइड में रखा था और एक कॉमन मिनिमम एजेंडा के तहत वो सरकार चली थी।
Common minimum programme.
और उस दौरान कोई भी इस तरीके की बात ही नहीं हुई थी, बल्कि omar abdullah शायद कि उनके पास पर्यटन और विदेश राज्य मंत्री का प्रभार था और उसमें वो अच्छा प्रदर्शन किया था उन्होंने, केंद्र में अच्छा काम करके दिखाया था, क्योंकि जो नेतृत्व था वो अटल जी का था, नीतियां स्पष्ट थीं कि सरकार को इस नीति पर चलना है।
हम्म। हम्म।
तो वो इसलिए ये बात कहना कि आपने क्या बीजेपी ने उस समय National Conference का घोषणा पत्र नहीं पढ़ा था, चुनाव पूर्व गठबंधन और चुनाव बाद के गठबंधन में बड़ा अंतर होता है।
हम्म।
अब आप जब आप बात करते हैं महबूबा मुफ्ती के साथ बीजेपी के गठबंधन की, तो आप वो दौर याद कीजिए कि वो दौर कैसा था, आतंकवाद कितना प्रभावी था वहाँ पर।
जब तब हत्याएँ हो रही थी, किसी को भी गोली कभी भी लग सकती थी, बंद होते थे, पत्थरबाजी होती थी, तमाम तरह की चीज़ें थी।
हम्म।
उस बीच में आपको एक संवैधानिक बाध्यता हर राजनीतिक दल की होती है कि अगर चुनाव हो गए हैं तो नंबर आपके पास हैं तो आप सरकार बनाइए। आप जो जनता ने अपनी एक जनप्रतिनिधि को चुनकर आप भेजा है विधानसभा में, तो उसने अपेक्षा की है कि सरकार बन जाए और मेरी समस्याओं का हल हो। अब वो आपके विचार मेल नहीं खाते हैं, आपके आ, आ, क्या बोलते हैं, आपकी एक दूसरे से दुश्मनी है, उसका भी आप आगे जाकर आप गठबंधन कर सकते हैं ताकि वो सरकार चले।
हम्म।
मतभेद थे, सरकार गिर गई।
हम्म।
तो एक प्रयास किया गया था कि पीडीपी के साथ गठबंधन करके वहाँ की जनता की समस्याओं का निराकरण निराकरण किया जा सके, jammu-Kashmir में शांति लाई जा सके। वो प्रयास सफल नहीं हुआ तो ये सरकार गिर गई। और राजनीति में प्रयोग करने ही पड़ते हैं। और आप उस सरकार को भी देख लीजिए, उस सरकार में भी बीजेपी ने समर्थन वापस दिया था, क्योंकि बीजेपी को लगा था कि ये सरकार अपने जो हमने आपस में एक सहमति करके एक एजेंडा बनाया था कि इस एजेंडे पर चलेंगे, उस एजेंडे से जैसे महबूबा मुफ्ती भटकी, सरकार गिरा दी गई।
हम्म।
तो
और वो समर्थन भी तो बीजेपी ने उनके पिता को दिया था।
पिता को दिया था। और दूसरी बात ये ये है कि इसमें हमको दो चीज़ें, मैं दोनों ही जो कांग्रेस ने उठाए हैं दोनों में, पहली चीज़ ये है कि चुनाव के पहले का गठबंधन, चुनाव के बाद का गठबंधन, दोनों में बड़ा अंतर होता है।
हम्म।
स्थितियों स्थितियां अलग होती हैं चुनाव बाद की, तो इसलिए सरकार गठन के लिए आपको साथ में आना ही पड़ता है।
हम्म।
और ऐसे तमाम उदाहरण मौजूद हैं जब एक दूसरे के दुश्मन जो राजनीतिक दल रहे हैं वो साथ में आए हैं।
महाराष्ट्र महाराष्ट्र।
जी, तो और और भी कई सारे उदाहरण हैं। कई बार हमको ऐसा कुछ नगर पालिका में देखने को मिल जाता है, कभी विधानसभा में देखने को मिल जाता है। तो ये ऐसी तरह की चीज़ें चलती रहती है। राजनीति है, राजनीति में कोई स्थायी दुश्मन होता नहीं है।
हम्म।
लेकिन जो आ, हमको ये ध्यान रखना चाहिए कि क्या बीजेपी ने जब National Conference से उसका गठबंधन था और जब पीडीपी के साथ उसका गठबंधन था, क्या इन दोनों दलों के जो एजेंडा थे उनको हावी होने दिया था, जो अब होगा नहीं? तो ये इसलिए ये सवाल मुझे लगता है कि बेमानी है जो कांग्रेस पूछ रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। लेकिन jammu-Kashmir से ही जुड़ा एक और विषय है, लेकिन वो आपका फेवरेट विषय होगा सर। चूँकि हम लोग jammu-Kashmir से संबंधित भाजपा पे आते हैं, राम माधव, आ, मतलब एक चर्चा है कि मतलब संघ का फिलहाल पार्टी में दखल बढ़ा है।
जी।
अब उसमें कितनी सच्चाई है ये तो आप बता पाएंगे, लेकिन राम माधव की ज़रूरत क्यों पड़ गई? वो तो वापस jammu-Kashmir से चले गए थे, कुछ विवाद भी हुआ था, अब क्या था क्या नहीं था, और फिर उनको वापस लाना पड़ा, ऐसा क्यों?
जी। सत्यपाल मलिक जी के सामने। देखिए, आपको ध्यान होगा कि राम माधव के पास पहले भी jammu-Kashmir का प्रभार था और jammu-Kashmir पूर्वोत्तर का भी रहा है।
हम्म। पूर्वोत्तर का भी रहा है।
तो jammu-Kashmir के प्रभारी होने के नाते और जो संघ के लोग हैं वो आपको ग्राउंड लेवल पर दिखते हैं, वो बिल्कुल गांव में जाते हैं, गरीबों के घरों में जाते हैं, उनकी बात सुनते हैं, उनकी समस्याओं का समाधान निकालते हैं, उनके जो मूल मुद्दे हैं उससे सरकार को अवगत कराते हैं।
हम्म।
उनका अपना एक लोगों से कनेक्शन बनाने का एक अपना एक तरीका है। तो राम माधव जब jammu-Kashmir के प्रभारी रहे थे तो उन्होंने एक अपना बड़ा वहाँ पर नेटवर्क बनाया और वो अभी जब बीजेपी में नहीं थे तब भी उनका जो ऐसे जो खासतौर पर संघ से प्रशिक्षित होकर निकला जो व्यक्ति है, संघ का जो प्रचारक रहा हुआ व्यक्ति है, उसका जी, तो वो उन, उनका उनका अपना एक बहुत बड़ी टीम भी है।
और किसी एक और संगठन का वो नेतृत्व करते हैं। हम्म।
तो वो आ, उन्होंने उस नेटवर्क को छोड़ा नहीं था और उस जब ये बात सामने आई, जब आपने देखा होगा कि डीडीसी चुनाव हुए थे तब राम माधव थे उस समय। तब आप देखिए कि डीडीसी चुनाव में, और वो पहला सा चुनाव था jammu-Kashmir में बीजेपी को एक तरह से अछूत समझा जाता था कि वो ठीक है खासतौर पर कश्मीर घाटी में, लेकिन कश्मीर घाटी में भी कमल खिला, वहाँ पे भी बीजेपी के एक प्रतिनिधि जीत कर आए। तो वो एक ऐसा दौर था कि जब राम माधव ने अपनी जो काबिलियत है वो दिखाई थी jammu-Kashmir में जाकर, तो बीजेपी ने उनकी काबिलियत को वापस फिर से, ये जो चुनाव है बड़ा महत्वपूर्ण है। और आप देखिए कि इस जब लोकसभा चुनाव के बाद से बीजेपी ने ऐसे जो दरकिनार कर दिए गए नेता थे, जो जिनको ऐसे भी कई सारे वरिष्ठ नेता थे जिनको अब तक पूछा नहीं जा रहा था, तो उन सबकी भूमिका बढ़ी है, सिर्फ राम माधव की नहीं बढ़ी है। बहुत सारे केंद्रीय मंत्री हैं जिनको कि पहले अब तक अगर हम तीन चार महीने पहले देखें तो वो उनको शायद लगता था कि पता नहीं मुझे टिकट मिलेगा भी कि नहीं मिलेगा, लेकिन आज वो ऐसी प्रभावी भूमिका में आ गए हैं कि लगता है कि सारे निर्णय वही कर रहे हैं। तो न सिर्फ राम माधव की भूमिका बढ़ी है, कई केंद्रीय मंत्रियों की बढ़ी है। और पार्टी के मामलों में आपने कहा कि संघ का दखल, देखिए संघ दखल नहीं देता, संघ जब लगता है कि हमको अब यहाँ पर कुछ मदद करने की ज़रूरत है जी, अगर कोई गलत राह पर की तरफ बढ़ रहा है तो उसको वहीं रोककर उसको सही राह पर लाया जाए, तो संघ ये काम कर, और फिर उसको वहाँ पे करके उसको फिर वो अपना किनारे हो जाते हैं।
मामला हाथ से निकल निकल ना जाए।
तो संघ ने सिर्फ इतना ही किया है। तो मुझे लगता है कि jammu-Kashmir को लेकर और राम माधव की जो विशेषज्ञता है, राम माधव का जो वहाँ पर कनेक्शन है, उस सब का जो फ़ायदा है मुझे लगता है भारतीय जनता पार्टी को यकीनन मिलेगा।
हम्म। बिल्कुल।
और, और ये राम माधव ने खुद स्वीकार किया है कि उन्होंने जब संघ को धन्यवाद दिया तो उन्होंने कहा है कि मेरे मामले में थोड़ा सा नियमों से आगे जाकर मेरे को ये काम कार्यभार सौंपा गया है। तो ये दिखाता है कि राम माधव के बारे में जरूर कुछ ना कुछ फीडबैक है।
मतलब बीजेपी ने उनको बुलाया नहीं, संघ ने कहा कि इसको ले जाओ।
जी, क्योंकि संघ को पता है ना, अब आपने देख लिया कि लोकसभा चुनाव में आप दो सौ चालीस पर आ गए। आपने देखा कि संघ जानता है कि अगर jammu-Kashmir, झारखंड, हरियाणा, महाराष्ट्र में बीजेपी का प्रदर्शन अच्छा नहीं रहता है तो हो सकता है कि ये जो 240 सांसद वाली जो सरकार है ये पता नहीं आगे कितना चलेगी। तो संघ को पता है कि ये चारों राज्यों में बीजेपी को मजबूती देना जरूरी है और बीजेपी को ये समझाना भी जरूरी है कि मोदी है तो मुमकिन है, वो आपने नारा दे दिया था, लेकिन उस नारे का उतना महत्व नहीं है, संघ है तो मुमकिन है।
हम्म। <laughs> बिल्कुल। हरियाणा में संघ है, मतलब बीजेपी के संघ।
हाँ, देखिए अभी अगर हम देखें तो मनोहर लाल खट्टर तो खुद प्रचारक रहे थे और अब न, उनके नायब रहे, नायब सिंह सैनी संभाल रहे हैं वहाँ पर।
हम्म।
तो लेकिन जो हालात हैं वहाँ पर वो बहुत ज़्यादा बीजेपी के अनुकूल नहीं है। लेकिन जिस तरीके की जो अंदरूनी संघर्ष वहाँ पर कांग्रेस के भीतर देखने को मिल रहा है कि शैलजा का भी बयान में देख रहा था कि वो विधानसभा चुनाव भी लड़ना चाहती हैं, वो कहती हैं कि हाँ क्यों मैं मुख्यमंत्री नहीं बन सकती, मैंने केंद्र में इतने वर्षों राज राजनीति कर ली है, मैं राज्य की जनता की सेवा करना चाहती हूँ।
कांग्रेस के भीतर।
हुड्डा अपने बेटे को आगे बढ़ा रहे हैं और खुद के लिए भी बैटिंग कर रहे हैं और उनको उनके समर्थक आज भी सीएम साहब कह के ही बुलाते हैं।
खुद के लिए भी बैटिंग कर रहे हैं वो तो। हम्म।
और इसके अलावा अगर हम देखें तो रणदीप सुरजेवाला हैं और भी कांग्रेस के तमाम नेताओं के मन में ये है कि हमें ही क्योंकि कांग्रेस का ये भी रहा है कि वो अचानक से वो भी एक ऐसा नाम ले आते हैं जो दौड़ में ना हो।
रणदीप सुरजेवाला। हम्म।
तो ये हरियाणा का जो आपसी सिर्फ फुटबॉल है कांग्रेस की देखने को तो मिल रही है, लेकिन एक बात ये भी है कि 10 साल का जो बीजेपी का शासन था उसके प्रति जनता में नाराज़गी भी है।
हम्म।
वो नाराज़गी वोटों में कितना बीजेपी के खिलाफ जाती है, कितना कांग्रेस के पक्ष में जाती है, तो खैर आने वाले समय में पता चलेगा। लेकिन हरियाणा में ये भी नहीं कहा जा सकता है कि कांग्रेस के पक्ष में एक तरफा लहर चल रही है। जैसे हमने पिछले कार्यक्रम में बात की थी कि लोकसभा चुनाव के परिणाम दर्शाते हैं कि बीजेपी और कांग्रेस के बीच कांटे का मुकाबला है।
हम्म।
और जिस तरह से जजपा वहाँ पे धराशायी हुई है, जिस तरह से आम आदमी पार्टी अपना प्रभाव नहीं बढ़ा पा रही है, इनेलो का भी प्रदर्शन खराब रहा है, तो जब दो खासतौर पे बीजेपी कांग्रेस के बीच में फाइट होती है तो वो कांटे की फाइट होती है और बहुत नज़दीकी मुकाबला होता है, करीबी मुकाबला होता है।
इनेलो का भी प्रदर्शन खराब होता रहा है। हम्म।
तो ऐसे में जो एक एक दो दो वाले पार्टियां रहेंगी या निर्दलीय रहेंगी तो शायद वो उनकी सरकार गठन में ज़्यादा महत्वपूर्ण भूमिका रहेगी।
खैर देखना दिलचस्प होगा, सबको चार अक्टूबर का इंतजार है, लेकिन उसके पहले वोटिंग का दौर हम सब देखेंगे। और आज के Chai Par sameeksha कार्यक्रम इतना ही। अगले सप्ताह आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक मुझे यानी अंकित सिंह और Prabhasakshi के संपादक नीरज कुमार दुबे को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
नमस्कार।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएँ ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके।